हलो एवरीवन मैं हूँ कामरान चोधियो और आप देख रहे हैं केमिस्ट्री विद कामरान आज के बेसिक कॉंसेप्ट सीरीज के लेक्चर में हम लोग डिसकस करेंगे सबलीमेशन सबलीमेशन क्या होता है और हम उसकी कुछ एक्जेंपल्स डिसकस करेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम सबलीमेशन को डिफाइन कर लेते हैं कि सबलीमेशन होता क्या है तो सबलीमेशन को आप कुछ इस तरह से डिफाइन करते हैं कि दब प्रॉसेस in which a solid turn into a gas directly without going through a liquid state sublimation एक ऐसा प्रॉसेस होता है जिसमें कोई भी solid direct gas में convert हो जाता है liquid में गए बगएर ठीक है तो ऐसे प्रॉसेस को आप क्या बोलते हैं sublimation बोलते हैं अब इसकी एक्जेंपल्स पे आने से पहले मैं आपको यह बदा देता हूं कि sublimation अकर कैसे होता है so हम यह देख लेते हैं कि how sublimation occur जो sublimation का process है इसमें basically हो गया रहा होता है ठीक है sublimation occur when the particles at the surface of the solid have enough energy to break away from the solid and escape as a gas अच्छा अच्छा अब हो क्या रहा होता है जब किसी भी solid को आप heat देते हैं heat provide करते हैं गरम करते हैं ठीक है then उस solid की surface पे जो particles होते हैं वो इतनी energy gain कर लेते हैं इतनी energy absorb कर लेते हैं कि उन्हें liquid state में जाने की जरूरत ही नहीं होती वो directly gas में convert हो जाते हैं ठीक है तो इस तरहां से sublimation का process अकर हो रहा होता है अब किन-किन substances में sublimation का process अकर होता है उसकी मैं आपको कुछ example देता हूँ जैसे अगर आप बात करें dry ice की ठीक है dry ice क्या होती है solid form of carbon dioxide carbon dioxide की solid form को आप क्या बोलते है dry ice बोलते है अब जब इस dry ice का आप temperature increase करते हैं कितना minus 78 degree celsius से minus 78 degree celsius से ज्यादा जब आप temperature करते हैं then यह directly carbon dioxide gas में convert हो जाता है यह जो dry ice होती है जब आप इसका temperature करेंगे greater than minus 78 degree celsius then यह बजाए liquid में जाने के directly किसमें convert हो जाएगी carbon dioxide gas में convert हो जाएगी इसी तरह से जो second example है वो है iodine की iodine भी ऐसा substance है कि जब iodine के आप crystals को heat करते हैं then यह बगएर liquid state में गए यह directly gas में convert हो जाता है similarly एक और अगर मैं आपको example दूँ तो हमारे पास substance है एक और ammonium chloride अब ammonium chloride भी ऐसा substance है जो कि sublimation का process शो करता है आप directly जब आप ammonium chloride को heat करते हैं then यह directly gas में convert हो जाता है without going into a liquid state ठीक है so उमीद है आपको sublimation का process अच्छे से clear हो गया होगा कि sublimation होती क्या है और किन-किन substances में sublimation का process हकर होता है अगर आपको वीडियो पसंद आई है then चैनल को subscribe जरूर कीजेगा वीडियो को like करें, share करें thank you very much झाल रे नहाँ है झाल यहाँ है झाल झाल क्या उतम रच्छे वीडियो को उत्वेवाँ है झाल